तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं यहां पे आपको बताने वाला हूं मुख्यमंत्री बहन बेटी स्वावलंबन योजना का फॉर्म को कैसे भरना है। क्योंकि दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि इसका ऑफिशियल वेबसाइट को जारी कर दिए गया है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो मुख्यमंत्री बहन बेटी योजना का। अब दोस्तों इसी वेबसाइट से आप ओरिजिनल वाला फॉर्म डाउनलोड कर सकते हो और उसको फॉर्म कर सकते हो, भर सकते हो। क्योंकि जब भी इसका ऑनलाइन आवेदन किया जाएगा तो आपको आवेदन फॉर्म को घोषणा पत्र को डाउनलोड करके अपलोड करना पड़ेगा फॉर्म भर के। तो आज की इस वीडियो में आपको डाउनलोड करने का तरीका बताने वाला हूँ, फॉर्म भरने का तरीका बताने वाला हूँ, ए टू जेड आपको जानकारी देने वाला हूँ, तो वीडियो का आखिर तक बने रहना। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि जैसे ही कोई भी नया अपडेट आता है तो सबसे पहले जानकारी आपको इसी चैनल पर देखने को मिल जाता है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस वेबसाइट का लिंक दे दिया हूं, या तो आप डायरेक्टली गूगल में सर्च कर सकते हो triple M S Y dot Jharkhand dot G O V dot in. यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट आपको देखने को मिल जाएगा। इस टाइप से इंटरफेस खुलेगा। पिछले वीडियो में मैं पूरी जानकारी आपको दिया था। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाहूँगा, इसका अगर ऑफलाइन फॉर्म लेना चाहते हो तो आप अपने आंगनबाड़ी सेविका के पास में भी मिल जाएगा, या तो आप इसको डाउनलोड करके खुद से भी प्रिंट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। पीडीएफ फाइल में डाउनलोड करने के लिए आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आवेदन पत्र लिखा है। उसी के नीचे एक ऑप्शन दिखेगा ओपन का, देख सकते हो यहाँ पे फॉर्म लिखा है। इसी ओपन बटन पे आपको क्लिक कर देना है। डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे डाउनलोड नाउ बटन पे क्लिक कर देना, आपका पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगा। इसी को आप प्रिंट करके आप भर सकते हो। पीडीएफ में मैं ओपन कर देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो इसका पीडीएफ फाइल ओपन हो चुका है। तीन पेज में पीडीएफ है, ये बिल्कुल फ्री है, निःशुल्क, कोई दिक्कत नहीं है। तीन पेज में कौन कौन सा पेज को भरना है चलिए मैं आपको कंप्लीट बता देता हूँ। इन तीनों पेज को आपको प्रिंट करा लेना है अगर आपके पास पीडीएफ फाइल रहेगा तो। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो आपका पासपोर्ट साइज कलर साइज का फोटो अपलोड कर देना है, यहाँ पे चिपका देना है। आप इस फॉर्म को आपको भरोगे, जब भी भरोगे यहाँ पे पासपोर्ट साइज का फोटो को आपको चिपका देना है। उसके बाद ध्यान से देखिएगा तो पहला नंबर में यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपका आवेदिका का नाम बोल रहा है, तो आवेदिका का नाम भरना है। उसके बाद आपका पिता या तो पति का, यानी कि शादीशुदा नहीं हो तो पिता का नाम, शादीशुदा हो तो पति का नाम भर सकते हो आपके आधार कार्ड के अनुसार। उसके बाद यहाँ पे आपको तीसरे नंबर में गांव, थाना यानी कि ब्लॉक भरना है, आपका पंचायत या तो वार्ड का नाम, अंचल यानी कि दोबारा से प्रखंड को भर देना है। उसके बाद यहाँ पे जिला को भर देना है। उसके बाद दोस्तों चौथा नंबर में ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पे दिया है मतदाता पहचान पत्र संख्या, यानी कि आपका जो भी वोटर आईडी का कार्ड नंबर को आपको यहाँ पे भर देना है। जैसे यहाँ पे देख तो आपका मतदाता पहचान पत्र संख्या बोल रहा है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स में आपको पाँचवा नंबर में आपका आधार कार्ड का नंबर को भर देना है। छठवें नंबर में आपका बैंक खाता का पूरा अकाउंट नंबर को यहाँ पे भर देना है। उसके बाद दोस्तों सातवें नंबर में यहाँ पे साफ साफ कर रहा है आधार कार्ड बैंक खाता के साथ लिंक है या तो नहीं। अगर आपका डीबीटी लिंक है तो येस पे क्लिक करना, नहीं है तो नो पे क्लिक कर देना। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको क्लियर बता देना चाहूँगा, आपका आधार कार्ड में डीबीटी लिंक रहना चाहिए, हाँ पे ही क्लिक कर देना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे साफ साफ बताया गया अगर आपका डीबीटी लिंक नहीं है तो दिसंबर तक आप पेमेंट ले सकते हो। उसके बाद आपको डीबीटी लिंक कराना ही पड़ेगा क्योंकि आधार पेमेंट सिस्टम से आपको पेमेंट मिलता है। उसके बाद दोस्तों आठवां नंबर में बैंक का नाम, अगर बैंक ऑफ इंडिया है तो बैंक ऑफ इंडिया भर देना है, उसका आईएफएससी कोड का यहाँ पे इस बॉक्स में भर देना है। उसके बाद दसवां नंबर में यहाँ पे आपका राशन कार्ड का नंबर भर देना है। ग्यारहवां नंबर में पैन कार्ड बोल रहा है, पैन कार्ड नंबर है तो आपको इस बॉक्स में आपका पैन कार्ड नंबर भर देना है, नहीं है तो नहीं भी भरोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद दोस्तों बारहवां नंबर में ध्यान से देखिएगा, आपका कैटेगरी भरना है, आपका जाति भरना है। आप अनुसूचित जाति हो, सामान्य हो या तो अनुसूचित जनजाति हो, पिछड़ा वर्ग हो, क्या हो, उसको इस लाइन में आपको लिख देना है सेम टू सेम। उसके बाद आपका आयु यानी कि तीस तेरहवां नंबर में आपका कितना एज हुआ, कितना उम्र हुआ, इसको भर देना है। चौदह नंबर में यहाँ पे इस बॉक्स में आपका जन्म तिथि को भर देना है। उसको पंद्रह नंबर में यहाँ पे बोल रहा है आवेदिका का पहचान चिन्ह, यानी कि कोई एक पहचान चिन्ह आपको भर देना है। अगर आपका तिल है वगैरह तो तिल है तो तिल का भी नाम लिख देना, गला में तिल, हाथ में तिल, इस टाइप से। उसके बाद यहाँ पे सोलह नंबर आवेदिका का मोबाइल नंबर, तो आपको इस बॉक्स में मोबाइल नंबर को भर देना है, इस बॉक्स में ध्यान से देखिएगा। उसके बाद सत्रहवां नंबर में बोल रहा है कि आवेदिका अगर विवाहित है तो शादीशुदा हो तो हाँ पे क्लिक करना, अगर शादीशुदा नहीं है, अगर इक्कीस साल हो चुका है तो नहीं पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे अट्ठारह नंबर में बोल रहा है कि आवेदिका का स्थिति, अगर आप विधवा हो तो विधवा पे क्लिक करना, तलाकशुदा हो तो तलाकशुदा करना, कोई दिक्कत नहीं है तो नहीं पे क्लिक करना, इसमें सारे को गुना चिन्ह भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे साफ साफ बोला जा रहा है कि आप कौन कौन सा डॉक्यूमेंट जमा कर रहे हो, संलग्न प्रमाण पत्र। तो सबसे पहले पहला नंबर में है आधार कार्ड का छाया प्रति देना ही है, तो आपको इस बॉक्स में टिक कर देना है। मतदाता पहचान पत्र यानी कि वोटर कार्ड का भी देना है तो इस टाइप से चेक कर देना है। बैंक पासबुक का फोटोकॉपी दे भी देना है तो फोटोकॉपी लगेगा। पैन कार्ड दे रहे हो तो ठीक है, नहीं दे रहे हो तो यहाँ पे गुना कर देना। उसको राशन कार्ड का छाया प्रति तो आपको देना ही पड़ेगा, टिक कर देना है। उसको छठवां नंबर में यहाँ पे देखते हो घोषणा पत्र, घोषणा पत्र आपको देना ही देना पड़ेगा। घोषणा पत्र नीचे इसी पीडीएफ फॉर्म में दिया गया है तो इसको टिक कर देना है। उसको जिस भी दिन को आप इस फॉर्म को अप्लाई करोगे उस दिन का यहाँ डेट को यहाँ पे भर देना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आवेदिका का हस्ताक्षर या तो अंगूठा का निशान, अगर आप सिग्नेचर करते हो तो अपना सिग्नेचर भर देना है, अगर आप ठेपा लगाते हो तो ठेपा कर देना है यहाँ पे। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना तो यहाँ पे आपको पावती रसीद बोल रहा है, इसको आपको बिल्कुल भी भरना नहीं है। इस पावती रसीद को दोस्तों जो भी अप्रूव करेगा, जो वेरीफाई करेगा, यहाँ पे जो भी अप्लाई करेगा उसके द्वारा इसको भरा जाएगा। और जब भी दोस्तों आपका अप्लाई हो जाएगा अंचल की तरफ से तो आपको सूचना एसएमएस के माध्यम से आपके मोबाइल नंबर पे मिल जाएगा, यहाँ पे बोला जा रहा है, जैसे यहाँ पे देख सकते हो। ये पेज कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों घोषणा पत्र को भरने का ऑप्शन आएगा, क्योंकि छठवां नंबर डॉक्यूमेंट यहाँ पे घोषणा पत्र का दिया है, तो आपको घोषणा पत्र भरने के लिए नीचे इसी पेज में पीडीएफ फाइल में दिया हुआ है, जैसे यहाँ पे दोस्तों घोषणा पत्र दिए गए। अब इस घोषणा पत्र को भरने के लिए सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों आवेदिका का नाम, पिता और पति का नाम यहाँ पे भर देना है, उम्र कितना साल हुआ उसको भर देना है, आपका गांव का नाम यहाँ पे, पोस्ट ऑफिस यहाँ पे, थाना यहाँ पे, वार्ड पंचायत का नाम भर सकते हो, पंचायत का भी, आपका यहाँ पे प्रखंड का नाम, उसके बाद जिला का नाम, उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर जो ऊपर फॉर्म में भरे थे वही को यहाँ पे घोषणा पत्र में भी भर देना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन कर देना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोबारा से यहाँ पे देख सकते हो आवेदिका का हस्ताक्षर और अंगूठा का निशान, यहाँ पे आप हस्ताक्षर करते हो तो साइन कर देना, अगर ठेपा लगाते हो तो ठेपा कर देना। उसके बाद दोस्तों ये घोषणा पत्र को अपलोड करना पड़ेगा घोषणा पत्र वाला ऑप्शन में, ये वाला कोई दिक्कत नहीं, इसको भर लिए। उसके बाद यहाँ पे सत्यापन प्रतिवेदन, इसको भी आपको नहीं भरना है, आपका जो जांच करेगा उसका यहाँ पे हस्ताक्षर और मोहर लगेगा। यहाँ पे भर भी रहेगा लेकिन वेरीफाई जो करेगा उसका हस्ताक्षर और मोहर लगेगा यहाँ पे, तो इसको आप ना भरे तो ही सही रहेगा। अगर भर भी देते हो नाम गाँव भरे रहना, लेकिन दोस्तों जो वेरीफाई करोगे, जो अप्रूव करेगा उसके द्वारा, यानी कि उनके द्वारा, जैसे यहाँ पे दिखाया गया है प्रखंड विकास पदाधिकारी या तो अंचल अधिकारी के द्वारा अगर अप्रूव करेगा तो स्वीकृति में मोहर लगा दिया जाएगा और जो भी जांच करेंगे यहाँ पे जो भी अधिकारी लोग रहेंगे उनका नाम और मोहर भी लिखा जाएगा। तो दोस्तों इस टाइप से ये तीन पेज का पीडीएफ फॉर्म है, इसको आप इजी तरीके से भर सकते हो। जैसे जैसे मैं आपको बताया फॉर्म भरने का, अगर आप उस तरीके से फॉर्म भरते हो तो आपका तुरंत से तुरंत वेरीफाई हो जाएगा और लिस्ट में नाम भी चढ़ जाएगा और आपको दोस्तों पैसा भी प्रति महीना एक एक हज़ार रुपये का राशि आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो इस टाइप से आप इस फॉर्म को भर सकते हो। तो दोस्तों मैंने इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, इस पर जैसा ही क्लिक करोगे इस पोर्टल पे आ लोगे। आने के बाद स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे दोस्तों आवेदन प्रपत्र लिखा है, पत्र लिखा है, उसी के नीचे यहाँ पे ओपन बटन पे क्लिक जैसे ही करोगे आपके मोबाइल में आपका पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों जैसा ही इसका ऑनलाइन आवेदन चालू हो जाएगा एक आध सप्ताह बाद में, तो मैं आपको बताऊंगा ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, कहाँ पे करना है, पूरी जानकारी देने वाला हूँ। बस आपको इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, टाइम टू टाइम आपको अपडेट मिल जाएगा। इसलिए दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। आपको समय से अपडेट मिलेगा, जानकारी सब कुछ मिलेगा। बस आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, घंटी का आइकन को क्लिक करके रखना है, सबसे पहले जानकारी आपको इसी चैनल पर देखने को मिल जाता है।